तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो सभी? स्वागत है आपके 5G Duniya study news channel में। दोस्तों देखो, आपके लिए लेके आया हूँ गवर्नमेंट के द्वारा अच्छी स्कीम शुरू की गई है। अब जो भी किसान भाई लोग हैं, पशुपालन करते हैं, उनके लिए अच्छी स्कीम वो शुरू की गई है सरकार के द्वारा। इसमें देखो, पशुपालन स्कीम 2024 का आधिकारिक नोटिफिकेशन है, जारी कर दिया गया है और जो भी नागरिक है जो पशुपालन का कार्य करता है, सरकार उनको पैसे देगी। सरकार के द्वारा पशुपालकों के लिए अच्छी योजना शुरू की गई है, जिसमें देखो पशुपालकों को आपको पांच लाख रुपए तक का लोन प्रोवाइड करवाने के लिए सरकार के द्वारा स्कीम ये शुरू की गई है। अब जो भी पशुपालन का काम करते हैं, जिसके पास गाय, भैंस, बकरी वगैरह है और जो गांव में रहते हैं, वो इसका लाभ ले सकते हैं आवेदन करके। देखो आपको आवेदन कैसे करना है, आपके पास कौन कौन से दस्तावेज होने चाहिए फॉर्म अप्लाई करने के लिए, और कोई व्यक्ति है जो इसके लिए फॉर्म अप्लाई कर सकता है। जो भी व्यक्ति है भारत के अंदर गांव में रहते हैं, पशुपालन का कार्य करते हैं, उनके पास अगर कोई बकरी या कोई भैंस वगैरह आपके पास है तो आप उसमें आवेदन कर कर पांच लाख रुपए तक का लोन आप ले सकते हैं, जिसमें आपको सरकार के द्वारा पैसे दिए जाएंगे। अब देखो ये जो आवेदन कैसे करना है, आपके पास क्या क्या दस्तावेज होने चाहिए फॉर्म अप्लाई करने के लिए, और इसमें आज जो आप फॉर्म अप्लाई करेंगे, कहाँ पे फॉर्म अप्लाई करना है, मैं आपको सारी जानकारी बताऊंगा। अच्छी स्कीम शुरू की गई है, अगर आप अपना बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो इसमें आवेदन कर कर अपना बिजनेस भी आप स्टार्ट कर सकते हैं। अब हमारी स्क्रीन के ऊपर चलते हैं, वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जो भी नई नई आपके पास योजनाएं आएगी, आपके पास नोटिफिकेशन वो पहुंच सके। अब चलते हैं हमारी स्क्रीन के ऊपर। तो आ चुके हैं आप बोर्ड की स्क्रीन के ऊपर। देखो पशुपालन योजना 2024 की शुरुआत हो चुकी है। अब जो भी पशुपालन योजना में आवेदन कर कर अगर लाभ लेना चाहता है, अपनी जो बिजनेस है उसे आगे बढ़ाना चाहता है, तो इसमें आवेदन कर कर पाँच लाख रुपए का आप लोन वो ले सकते हैं। अब देखो ये सरकार के द्वारा शुरू की गई 2024 में पशुपालन योजना 2024, इसमें आवेदन करने के लिए आपके पास कौन कौन से दस्तावेज होने चाहिए, आपको मैं सारी जानकारी बताऊंगा। देखो सरकार के द्वारा पशुपालन योजना के तहत जो बकरी पालन हो गया, जो भी पशु रखता है वो इसमें आवेदन कर कर लाभ ले सकता है, जिसमें आपको पाँच लाख रुपए की सहायता वो दी जाएगी सरकार के द्वारा। अगर आप फ्री बैठे हैं और कोई भी बिजनेस नहीं कर रहे हैं, बिजनेस करना चाहते हैं, तो सरकार की तरफ से एक शानदार योजना है वो शुरू की गई है। इस योजना के तहत अगर आप गांव में रहते हैं तो आपके लिए काफ़ी अच्छा है, क्योंकि देखो इसमें जो गांव में रहने वाले पशुपालन का काम करते हैं, जैसे बकरी पालन हो गया, व्यवसाय शुरू करना चाहते हैं, तो जिसके तहत सरकार के द्वारा बैंक के माध्यम से आपको बकरी पालन हेतु लोन उपलब्ध करवाती है और लाभार्थी अपने स्वयं का पशुपालन रोजगार वो स्थापित कर सकता है। तो अच्छी स्कीम शुरू की गई है। जो भी अगर कोई पैसे लेना चाहता है, अपना काम आगे बढ़ाना चाहता है या कोई बिजनेस करना चाहता है, तो सरकार के द्वारा ये पशुपालन योजना की शुरुआत की गई है। अब देखो हम आगे बात करते हैं पशुपालन योजना 2024 के तहत किसको लाभ मिलेगा और कितने पैसे दिए जाएंगे। इस योजना के माध्यम से ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले लोग तथा राज्य में छोटे किसानों पशुपालन करने हेतु लोन की सुविधाएं प्रदान की जाती है, जिसमें राज्य में रोजगार के अवसर वृद्धि होगी और सरकार इसमें बकरी पालन योजना के तहत अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लोगों को लोन लेने के लिए 60% तक की आपको सब्सिडी वो देती है और वही सामान्य वर्ग की जो लोग उनको 50% की आपको सब्सिडी उपलब्ध करवाती है सरकार के द्वारा।
तो अच्छी स्कीम शुरू की गई है। देखो, पशुपालन योजना के तहत बकरी पालन राज्य का कोई भी व्यक्ति कर सकता है। जो भी व्यक्ति करना चाहता है, अपना बिजनेस बढ़ाना चाहता है या पशुपालन का कार्य करना चाहता है, वो आवेदन कर सकता है। इस योजना के तहत आवेदनकर्ता को पाँच लाख रुपए से लेकर पचास लाख रुपए तक आपको राशि दी जाएगी। और ये राशि आपको कैसे मिलेगी तो आगे वीडियो को पूरा देखना। देखो, राशि सरकार के द्वारा दी जाती है और इस लोन की राशि बैंक अकाउंट के अंदर आपके क्रेडिट की जाती है, आपके बैंक अकाउंट के अंदर डाली जाती है। जो भी अगर बिजनेस करना चाहता है, लोन लेना चाहता है, तो बकरी पालन योजना ये शुरू की गई है, पशुपालन योजना 2024। अब देखो, इसमें आगे बात करते हैं, आपको पैसे मिलेंगे वो किस प्रकार से मिलेंगे और कितने मिलेंगे। देखो, पशु विभाग के उपनिदेशक प्रहलाद सिंह ने बताया कि छोटे पशुपालक कम से कम सौ भेड़ या बकरी पाँच बकरी होना आवश्यक है और उस ऊपर आपको दस लाख रुपए की सब्सिडी वो प्रदान की जाती है। तो भेड़ बकरी की वगैरह आप रखते हैं तो आप इसमें आवेदन कर कर लाभ ले सकते हैं। पाँच बीस लाख रुपए तक की आपको सब्सिडी वो भी दी जाती है। अब देखो, तीन सौ बकरी या भेड़ पंद्रह बकरी ये आपके पास है तो आप तीस लाख रुपए तक की सब्सिडी ले सकते हैं। और देखो, इसमें आपके पास कोई भी पशुधन है, जैसे कोई बकरी हो गया, बकरा हो गया, भैंस वगैरह, तो आप इसमें आवेदन कर कर पचास लाख रुपए तक की सब्सिडी वो प्रदान कर सकते हैं। यानी पशुपालक के लिए ये शुरू की गई योजना 2024 में। अब देखो, हम आगे बात करते हैं, आपके पास कौन-कौन से आवश्यक दस्तावेज होनी चाहिए आवेदन करने के लिए, जो भी आवेदन करेगा नागरिक है। अब देखो, आवेदन कहाँ से होंगे मैं आपको आगे बताऊंगा, पूरा वीडियो को आप देखना। पशु दो हज़ार चौबीस के लिए आवश्यक दस्तावेज आपके पास होना जरूरी है। आधार कार्ड होना चाहिए, जो भी नागरिक आवेदन करेगा, पहचान पत्र, आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, जमीन के आपके कागज भी होनी चाहिए, निवास प्रमाण पत्र, जहाँ पे आप निवास कर रहे हैं आपके पास निवास प्रमाण पत्र बना हुआ वो भी लगेगा। उसके अकॉर्डिंग आपके पास बैंक डिटेल होनी चाहिए, आपका बैंक खाता, क्योंकि जो पैसे वगैरह आएंगे आपके बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफर वो किए जाएंगे। और पासपोर्ट साइज फोटो, आपके मोबाइल नंबर आपके पास ये भी होनी चाहिए, क्योंकि पासपोर्ट आपकी जो साइड फोटो है, आपकी जो फॉर्म भरेंगे उस समय लगेगी। और मोबाइल नंबर, बकरी फॉर्म आपका है, बिजनेस है, उसकी रिपोर्ट छः माह का आपके पास स्टेटमेंट है वो भी होना चाहिए। तो ये डॉक्यूमेंट्स आपके पास है तो पशुपालन योजना शुरू की गई, इसमें आप आवेदन कर सकते हैं। अब देखो, ऑनलाइन आवेदन रखे गए हैं, आपको आवेदन कैसे करना है, आपके कोई नज़दीकी पशुपालन संस्था कार्यालय है वहाँ पे आपको जाना है और बात करनी है कि हमें लोन लेना है, तो वहाँ से आप लोन ले सकते हैं पशुपालन योजना 2024 के तहत, और ऑनलाइन आवेदन आप कर सकते हैं। उनसे बात कर कर आवेदन कर सकते हैं इसमें, और आपको लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अपडेट पाने के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल और WhatsApp Group को ज्वाइन कर लेना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, जो भी नई नई योजनाएं आती है आपके पास उसका नोटिफिकेशन है वो पहुंच सके।